And welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे GTL infrastructure के बारे में। सो गाइस, GTL infrastructure एक दमदार शेयर है और बिल्कुल यहाँ पर 44 करोड़ से भी ज़्यादा शेयर उठा लिए गए हैं सिर्फ यही महीने में। और गाइस, खरीदने की जल्दबाजी मत करना, भले ही ये पेनी स्टॉक है बट यहाँ पर भी आपको एक सही लेवल में बताने वाला हूँ इस वीडियो में, वहीं पे अगर आप खरीद लोगे तो अच्छा रिटर्न आप इसमें कमा सकते हो। और गाइस वो यही नहीं, कम्युनिटी सेंटीमेंट्स के आंकड़े भी आप देखोगे तो वो भी बिल्कुल यहाँ पर पॉजिटिव है। और गाइस यहाँ पर किस लेवल पे खरीदना है मैं बताऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखना। और गाइस ऐसे ही पेनी स्टॉक के ऊपर आपको अगर ऐसे ही वीडियो चाहिए, इंटरेस्टिंग वीडियो चाहिए, तो प्लीज़ मेरे चैनल the Mahajan trader को सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि हर दिन ऐसे पेनी स्टॉक के बारे में मैं बताते रहता हूँ। तो गाइस GTL infrastructure के बारे में मैंने पहले भी बताया था कि इसमें गिरावट आ सकती है और मैंने कुछ आपके साथ लेवल भी शेयर किए थे। आपने अगर मेरे प्रीवियस वीडियो नहीं देखे होंगे तो आप जाके देख सकते हो। और गाइस यहाँ पर वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो गाइस बात कर रहे हैं GTL infrastructure limited के बारे में। और गाइस वही अगर देखा जाए तो स्टॉक कहाँ पर ट्रेड कर रहा है, कहाँ पर इसने क्लोजिंग दी है। एक रुपये अस्सी पैसे का ये स्टॉक है, बिल्कुल एक रुपये अस्सी पैसे पे इसने आज दी है क्लोजिंग और ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पचास पैसे तक स्टॉक गिरता हुआ नजर आ रहा है। टू पॉइंट सेवेंटी परसेंट के हिसाब से स्टॉक में एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है और बिल्कुल स्टॉक डाउन ट्रेंड में जाता हुआ हमें नज़र आ रहा है। सो गाइस यहाँ पर हम बढ़ते हैं आगे और देखेंगे इसके चार्ट्स को। तो चार्ट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पर कुछ लेवल्स मैं आपके साथ शेयर करूँगा। तो यहाँ पर गाइस अगर देखा जाए तो इन पर्टिकुलर लेवल्स पे हमें एक पैटर्न मिला था और मैंने बोला था कि एक रुपये तीस पैसे पे अगर आप ख़रीदते हो तो आपको एक अच्छा यहाँ पर टारगेट मिल सकता है और बिल्कुल वही हुआ। और स्टॉक में यहाँ पर मैंने क्यों बोला था एक रुपये तीस पे ख़रीदने के लिए, क्योंकि इसके पीछे भी एक लॉजिक है। यहाँ पर अगर आप पैटर्न्स आपको दिख रहे होंगे, यहाँ पर मैंने सिर्फ दो ही ट्रेड लाइन बनाई है बट ये दो ही ट्रेड लाइन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर मैं बताता हूँ कि यहाँ पर इस ट्रेड लाइन पर एक रिजेक्शन मिला था, फिर उसके बाद स्टॉक ऊपर की ओर गया था, फिर यहाँ पर अगर देखो तो एक रिजेक्शन मिला, फिर स्टॉक नीचे आया, फिर यहाँ पर मिला एक ब्रेकआउट। यहाँ पर मुझे कंफर्म हो गया था कि इस पर्टिकुलर लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो यहाँ पर एक बड़ा टारगेट अचीव हो सकता है। और बिल्कुल स्टॉक आप देख सकते हो चार रुपये जीरो पाँच पैसे तक ये स्टॉक गया था और मैंने क्यों बोला था इसमें खरीदने के लिए। तो ये जो यहाँ पर जो पैटर्न बन रहा है इसे हम कह सकते हैं एक डबल बॉटम पैटर्न बन रहा है और डबल बॉटम में बिल्कुल एक बुलिशनेस आ जाती है और इसे हम एक डब्ल्यू पैटर्न कह सकते हैं। यहाँ पर अगर ये छोटा सा बनता है अगला टॉप तो यहाँ पर हम कप एंड हैंडल पैटर्न भी इसे कह सकते हैं। तो अभी भी इसे हम कप एंड हैंडल पैटर्न कह सकते हैं गाइस। और बिल्कुल यहाँ पर चार रुपये पाँच जीरो पाँच पैसे तक स्टॉक गया, बट यहाँ पर एक बिल्कुल तगड़ी प्रॉफिट बुकिंग हमें देखने को मिली और बिल्कुल स्टॉक डाउन ट्रेंड में आना स्टार्ट हो गया।
और कहीं ना कहीं यहाँ पर ये सपोर्ट ले चुका है, बट यहाँ पर हमें ऐसा लगता है कि फिर से इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट लेने आएगा, फिर ये ऊपर की ओर जंप लगा सकता है। तो गाइस यहाँ पर आपको इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि थोड़ा वेट करो, नहीं तो हो सकता है कि ये यहीं पे सपोर्ट ले ले। क्यों यहीं पे सपोर्ट ले ले? क्योंकि कल इसमें तेज़ी आ सकती है। मैं इस-, इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि इस पर्टिकुलर लेवल पे अगर आप देखो तो यहाँ से स्टॉक में एक रिजेक्शन था, बट यहीं पे सपोर्ट लेके ये ऊपर की ओर जाने की काबिलियत इसमें हमें देखने को यहाँ पर मिल रही है। तो बस आपको थोड़ा वेट करना है गाइस, और यहाँ पर से स्टॉक में एक बड़े मोमेंटम के लिए आपको काफ़ी तगड़ा बड़ा मोमेंटम आपको देखने को यहाँ पर मिल सकता है, क्योंकि मुझे तो ऐसा फील हो रहा है कि यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न जैसा एक पैटर्न बनने वाला है। तो यहाँ पर मैं बिल्कुल बुलिश हूँ, बट एक रुपये तीस पैसे का लेवल पे सपोर्ट लेगा, मुझे तो ऐसा फील हो रहा है। वही अगर देखा जाएगा इस यहाँ पर एक रुपये तीस पैसे का लेवल के बाद यहाँ पर भी अगर चार रुपये तक ये स्टॉक जाएगा ही जाएगा। यहाँ पर भी ब्रेकआउट के बाद और भी बड़े-बड़े लेवल्स यहाँ पर अचीव होते हुए नजर आ जाएंगे। सो गाइस वही अगर देखा जाए तो पाँच दिन के टाइम फ्रेम पर अगर देखो तो यहाँ पर पच्चीस पैसे तक स्टॉक गिरता हुआ नजर आ रहा है। ट्वेल्व पॉइंट ट्वेंटी परसेंट के हिसाब से स्टॉक में गिरावट है और देखा जाए एक महीने में पचास पैसे तक की गिरावट है और twenty one point seventy four percent के हिसाब से स्टॉक गिरता हुआ नजर आ रहा है। सो गाइस सिक्स मंथ के टाइम फ्रेम पर भी अगर देखा जाए तो पैंसठ पैसे तक स्टॉक में एक गिरावट हमें देखने को मिल रही है और छब्बीस पॉइंट तिरपन परसेंट के हिसाब से स्टॉक नीचे की ओर गिरता हुआ नजर आ रहा है। गाइस वही अगर बात करें इसके मार्केट कैप की, two point twenty seven thousand crore का इसका मार्केट कैप है और मार्केट कैप के हिसाब से तो एक चीज़ क्लियर हो जाती है कि एक मिड कैप स्टॉक है। और गाइस वही अगर देखा जाए तो आज बिल्कुल स्टॉक यहाँ पर लोअर सर्किट लग गया वन पॉइंट एटी का। और वही अगर वाइज बात कर ले यहाँ पर फिफ्टी टू वीक्स के हाई की तो चार रुपये जीरो पाँच पैसे का इसका हाई है और जीरो पॉइंट सिक्सटी फाइव पैसे के आसपास का इसका लो भी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। तो हाईस और लो की मैं बात यहाँ पर ऑलरेडी कर चुका है गाइस। वही अगर बात करें रेजिस्टेंस की तो रेजिस्टेंस के मामले में फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल एक सौ एक रुपये अट्ठासी पैसे का है और सेकंड रेजिस्टेंस लेवल एक रुपये बयानवे पैसे का और थर्ड है एक रुपये तिरानवे पैसे का। सपोर्ट लेवल एक रुपये तिरासी पैसे का है, सेकंड सपोर्ट लेवल यहाँ पर एक रुपये बयासी पैसे का है और थर्ड सपोर्ट लेवल है एक रुपये अठहत्तर पैसे के आसपास का। वही अगर बात करें यहाँ पर प्राइस परफॉर्मेंस की तो प्राइस परफॉर्मेंस में काफ़ी अपसाइड डाउन देखने को मिल रहा है, बट वही अगर देखा जाए तो वन वीक के यहाँ पर बात कर ले वन वीक के प्राइस परफॉर्मेंस की तो यहाँ पर आपको डाउन देखने को मिलेगा टेन परसेंट तक और वन मंथ का भी आपको डाउन ही देखने को मिलेगा वन परसेंट। यहाँ पर आ, वन वीक का है टेन परसेंट डाउन और वन मंथ का है एटीन पॉइंट एटीन परसेंट यहाँ पर डाउन देखने को आपको मिल रहा है। और थ्री मंथ्स की अगर बात कर ले ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर आ, प्लस में है और ईयर ऑन हाफ की अगर बात कर लो तो minus fourteen point twenty nine percent यहाँ पर माइनस में है। और गाइस वही अगर बात करें वन ईयर की तो एटी परसेंट ये माइनस में आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। और थ्री इयर्स की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट यहाँ पर प्लस में दिख जाएगा। तो गाइस वही मैं बोल रहा हूँ कि काफ़ी अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर आए हैं वन वीक के टाइम फ्रेम पर भी।
वही अगर देखा जाए तो यहाँ पर जो ट्रेड वैल्यूज़ और कॉम्बिनेंट डिलीवरीज हैं यहाँ पर काफ़ी तगड़े तरीके से बढ़ रहे हैं। नाइन करोड़ के आसपास का ट्रेड वैल्यू हमें देखने को मिल जाएगा हमें आज के दिन का ही, और फाइव करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। वही गाइस अगर बात करें यहाँ पर एस्टरडे की तो इलेवन करोड़ का ट्रेड वैल्यू आपको देखने को मिल रहा है और सेवन करोड़ का कॉम्बिनेंट डिलीवरी आपको देखने को यहाँ पर मिल रहा है गाइस। वही अगर बात कर ले यहाँ पर वन वीक के एवरेज की तो एट करोड़ का ट्रेड वैल्यू और छः करोड़ का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी, और वन मंथ के एवरेज में सिक्सटीन करोड़ का ट्रेड वैल्यू और सिक्सटीन करोड़ का है कॉम्बिनेंट डिलीवरी। और ऑल इन सबको अगर जोड़ दिया जाए तो चौवालीस करोड़ के आसपास का यहाँ पर शेयर्स को उठा लिया गया है एक ही महीने के अंदर। और उससे भी बड़ी बात यहाँ पर कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े अगर देखोगे तो यहाँ पर 95% जो लोग हैं गाइस बिल्कुल यहाँ पर बाय के लिए कह रहे हैं, और यहाँ पर थ्री परसेंट जो लोग हैं यहाँ पर कह रहे हैं सेल के लिए, और टू परसेंट लोगों की ओर से कहा जा रहा है होल्ड के लिए। तो गाइस इससे बड़ी बात और क्या होंगी, क्योंकि 97% लोग जो है यहाँ पर बायर्स और होल्डर्स को मिला के 97% जो लोग हैं यहाँ पर क्या है बिल्कुल यहाँ पर आप पॉजिटिव नज़र आ रहे हैं गाइस। सो इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। सो गाइस वही अगर बात करें रेवेन्यूज़ की तो रेवेन्यूज़ यहाँ पर भले ही ईयर ऑन ईयर गिरा हो, बट वही अगर देखा जाए 2021 का रेवेन्यू तो यहाँ पर 1409 करोड़ है, और 2020 का रेवेन्यू कितना है 1416 करोड़, 2019 का रेवेन्यू यहाँ पर 1500 करोड़ है, 2018 का रेवेन्यू यहाँ पर तेईस सौ तेईस तैंतीस करोड़ है, और दो हज़ार सत्रह का रेवेन्यू बाईस सौ बयासी करोड़ के आसपास के यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा। वही गाइस अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो नेट प्रॉफिट डाउन है 2021 में बारह सौ सत्तर करोड़ डाउन है, 2020 में यहाँ पर अठारह सौ तिरसठ करोड़ डाउन है, 2019 में पंद्रह सौ उनचालीस करोड़, 2018 में अठारह सौ बयानवे करोड़, 2017 में तेरह सौ अंठानवे करोड़ डाउन देखने को मिल जाएगा। सो गाइस GTL infrastructure भले ही एक पेनी स्टॉक हो, बट यहाँ पर पेनी स्टॉक में गाइस आप ये सोचते होगे कि जितने प्राइस में मिले खरीद लो, बट ऐसा नहीं है। उनके भी अगर आप लेवल्स को अगर आप समझोगे तो बिल्कुल आपको प्रॉफिट बनेगा ही बनेगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि एक रुपये तीस पैसे के लेवल तक आने का इसका वेट करो, खरीदने की जल्दबाजी बिल्कुल भी मत करना, क्योंकि अच्छे रिटर्न स्टॉक देने की इसमें एबिलिटी है। बिल्कुल आने दो अपने जोन में, फिर ही खरीदना। सो वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.